तो सीजन 2 में श्टोडी आगे कंटिन्यू होता है जहां हम देखते हैं नन को कोई ढूंड रहा था और नन छुपने का कोसिस कर रहा था इसके बाद सीन कट होकर हमें वहीं ले जाता है जहां सीजन 1 खतम हुआ था नन के मिशिन के कारण श्यांगी काफी परिशान थी तभी नन वहाँ पांचता है जहां श्यांगी उससे समझाती है कि इस तर बिना पता है घर जो ने निकलना चाहिए अगले सीन नन के ऑडिशन के बाद डारप्टर उसका काफी तारीफ करता है फिर गड़ आते हैं जहां चैन पहले नन के बदमाशी के लिए उसके हपते बड़ का स्नाक्स बन करता है और श्यांगी से कहता है तो मारे लिए मैं एक वे असिस्टन हाय कर दूँगा वाल भी रेड़ी क्योंको ये सीजन टूँबे ठेल सारे क्यारक्टर का फेस बदल चुका है तो अगले सिन हम स्यूटिंग साइट में श्यांगी और मैंग जिन को देखते हैं जहां मैंग जिन को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था कि श्यांगी में पीप एलीड क वर प्ले कर रही थी खैव आज का सुनिंग कंप्लीट होता है जिसके बास श्यांगी सोचती है फिल्म करने से अच्छा तो मेरे लिए गाना और डांसी था तब यहां चैन आकर उसे एक होंग घुसाता है और उसे सांत रहने कहता है ताकि को उन्हें देखना ले फिर उसे चैन सुब देता है और कहता है मुझे कुछ काम है तुम जल्दी खाकर सो जाओ लेकिन वह उसके पास सो जाती है तब चैन उसे उठाकर बेड में सुलाता है पर यहां तो श्यांगी बस सोने का प्रेटेंड कर उसे से डियोस कर रही थी वह इंदूसरी तरप मैंग जिन लि वेस्ट करके मुझे में लीड बनाओगे तो तुम अपने भाई को सरपास कर सकते हो अब यह एडिया लिंसेन को भी अच्छा लगता है अब नेक्स डे श्यांगी को पता चलता है कि उसका काफी सारा सीन डिलीट कर दिया गया है जब वो डारेक्टर से इस बार बात करती है तो उसके सारे सीन तो सपोर्टिंग रोल के हैं और में लेड तो मैंग जीन को बना दिया गया है लेकिन अब श्यांगी भी क्या ही कर सकते थी सिन सिफ्ट होता है जहां मिंग जे भी इस ट्रामा में गेस्ट रोल प्ले करने वाला था यहां नन भी काफी गुशाया था कि श इसलिए वो अपना सुटिंग करने से भी मना कर देता है इवन डारेक्टर खुद इसे मनाता है तो भी वह सिर्फ खाने के अलावा कुछ करने नहीं खोचता है उपर से मिंग जे भी सुटिंग करने से मना कर देता है फिर मैं जेन नन को मनाने आती है पर नन टोल्टा उसका लेकिन यह लू डाराक्टर से कहता है। अप जब लिड रोल गोई चेंज किया जा रहा हैं तो हम लोग भी हुआ सूटिंग करना चाहेंगे। परेशान होकर डाराकटर को ओरिजिनल स्कृप्त चे क्ल सूर्टिंग करना पड़ता है। इसके बाद स्यांगी का सूटिंग लू और नन दोनों ही रिकॉर्ड करते हैं जैनन कहता है ये वीडियो पापा को भेजना है दोश्री तरप चैन मीटिंग पर था जैनन उसे स्यांगी के सूटिंग का वो क्लिप भेजता है जिसे देख वो जालसे से सूटिंग साथ पर चला जाता है वहीं धर अब किसिंग सिन का सूटिंग होना था लेकिन तब तब चैन वहां पहुंच जाता है इसलिए वो नर्वस होकर एक्टिंग नहीं कर पाती है यहां मिंग्जे उससे समझाता है कि पहले काम पर फोकस करो और फिर तब स्यांगी अच्छे से एक्टिंग कर पाती है और जैसे ही किसिंग सिन आता है चैन वहां से चला जाता है यह देख स्यांगी फिर से मिश्टेक कर देती है तब देख तब पांच मिनट का ब्रेक लेने कहता है इसके बाद वह चैन से मिलती है और तहती है अगर तुम एच्छा नहीं लग रहा है तो मैं किसिंग सिन नहीं करूंगी जहां चैन कहता है टोंट वरी मैं ठीक हूँ और यह तो तुमारा काम है हाँ अगर तुम प्रैवेटली किसी से मिलोगी तो मुझे प्रॉब्लम है श्यांगी हग करते वे कहती है ऐसा में नहीं करूंगी फिर उसे अगले सुटिंग के लिए बुलाया जाता है जब वो जाती है तो मैंग जिन को कॉल पर बाते करते वे सुनती है जो कि वो लिन्जन से बात कर रही थी तब वो मैंग जिन को सुटिंग के लिए बुलाया जाता है अब यहां श्यांगी को मैंग जिन का मोबाल खाली देख जाता है तब वो लिन्जन और श्यांग दोनों को साम साथ वज़े पिक अप करने आने बोलती है और फिर मैंसेज दिलीट भी कर देती है अगले सिन मैंग जिन और श्यांगी का साथ में सुटिंग चल रहा था जब मैंग जिन जान बुज कर श्यांगी को बुली कर रही थी श्यांगी कहती है लगता है तुम्हें प्रॉपर ट्रेनिंग ने दिया है जब तुम्हें एक्टिंग करना ही नहीं आता है तो तुम एक्टर कैसे बन सकती हो तब चैन आकर डारेक्टर से कहता है जब यह एक्टिंग सीख जाए तब श्यांगी सूट करेगी तब दक के लिए मैं इसे ले जा रहा हूँ इसके बाद श्यांगी और नन चैन के साथ घर जाते हैं जा हम देखते हैं मैंग जिन को लिन्चैन भी पिक अप करने आया था और श्यान भी अब यहाँ श्यान कहता है मेरा कार इधर है तो तुम उसके तरफ क्यों जा रही हो और लिन्चैन ये करकर चला जाता है कि तुम मुझे जान भुचकर ये सब दिखाने के लिए यहाँ बुलाई थी कुसा से मैंग जिन श्यान को थपर मारते वे कहती है तुम्हें क्या लगता है मैं तुमसे सच में प्यार करती हूँ श्यान कहता है तुमने मुझे ठपर मारा तुमसे का लाग बुना बेटर श्यांगी थी और ये सब तमाशा देखकर श्यांगी को बड़ा अच्छा लगता है फिर वो सब घर के लिए निकल जाते हैं जहां पहुचकर श्यांगी और चैन नाइट वाक करते हैं ये श्यांगी जान बुचकर अपने फेस में आइस्क्रीम लगा कर उसे साफ करने कहती है श्यांगी करता है तो तुम चाहती हो कि मैं तुम्हें किस करूँ कोई तुम्हें पहचानेगा तो तुम ट्रॉबल में पर सकती हो श्यांगी करती है कोई नहीं पाचानेगा कोई नहीं है यहाँ तब चैन उसे किस करता ही है कि एक कपल आकर उन्हें डिश्टब कर देता है अगले सिन सुटिंग साइट पर श्यांगी को कुछ क्रियो मेंबर के थ्रू पता चलता है कि उसका किटनेपिंग से लेकर सब कुछ किया धरा मैंगजीन का है यह जान कर वो काफी अपसेट होती है तब नन आकर उसे एक रोज देते वे कहता है अज चाइनीज वालेंटाइन डे है अगर आप पापा को भी रोज देंगी तो वो काफी खोश होंगे और शानगी भी SI करती है जहान चाइन भी उसे एक गिफ्ट देता है शानगी करती है वालेंटाइन पर हम दोने दुशे को गिफ्ट सेयर कर रहे हैं तो इसका मतलब मैं समझ लू कि हम दोने रियेशन्शिप में है चैन कहता है तुमने प्रामिस किया था कि तुम मुझे टाइम दोगी नन सोचता है पापा तो एकदम इडियट ही है और चैन की मैड गो कॉल करता है अगले सीन वे घर पहुचते है जहां नन कहता है ममी पापा मैं आंटी के साथ पहाँ डिनर करने जा रहा हूँ अपलं केड़ लाइट डिनर इंजर करो अब श्यांगी भी मौका पाकर श्यांग को सिड्योस करती है तब श्यांगी मेड आकर कहती है मैंने चिकन सुप भी बनाया है बोलने भूल गई थी उसके जाने के बाद श्यांगी फिर से सुरू हो जाती है लेकिन तब दादाजी आ जाते हैं और इससे उनका मूट फिर से खराब हो जाता है तब नन और श्यांगी मेड आकर उसे समझाती है कि आज के दिन इने अके लिए टाइम स्पेंड करने देना चाहिए और फिर नन के भी काफी रिक्वेस्ट करने पर दादाजी उनके साथ बाहर चलने के लिए रेडी हो जाते है इदर श्यांगी गुसा जब कहती है ये कैसा केंडल लाइन डिनर है जहां सब डिश्टरब करने में लगे हुए है और अब वे सिंपली खाना खाते है वह हैं दुश्री तरफ लेंसन की मेनेजर बताती है कि किटनेपिंग वालो मेटर में मैंजीन को अरेश्ट कर लिया गया है और वो तुम्हारा अब हेल्प मांग रही है लेंसन गुसा के कहता है वो इतना भी इंपॉर्टेन नहीं है कि मैं उसका हेल्प करूँ मुझे इंवेस्टमेंट के बारे बताओ जहां वो बताती है कि कॉंटर्ट के अकॉर्डिंग बीच में इंवेस्टमेंट वापस नहीं लिया जा सकता अदर्वाइस हमें डबल कंपन्शेशन पे करना पड़ेगा लेकिन अगर ड्रामा का सुटिंग ही कैंसल हो जाए तो हम अपने इंवेस्टमेंट वापस ले सकते हैं लेंसेन कहता है किसी भी कीमत में ड्रामा को रोकने का कोई रास्ता निकालो दोश्री तरफ उन दोनों का डिनर हो जाता है जा श्यांगी प्रिटन करती है कि उसे अच्छा फिल नहीं हो रहा है तब चैन उसके पास जाता है जहां वह उसे हग कर लेती है श्यांगी कहता है मुझे पता था तुम नो टनकी कर रही हो श्यांगी कुसर से कहती है तुम बिल्कुल भी रोमेंटिक नहीं हो तब चैन उसे पकर कर टेबल बर बैठाता है और किस करता है फिर पूछता है क्या ये रोमेंटिक था इस पर श्यांगी सरमाते वे चली जाती है नेक्स डे सुटिंग पर श्यांगी काफी अच्छे मूट पर थी नन कहता है मुझे पता है कल रात के बारे सोच कर तुम खोस हुए जा रही हो और पुछता है क्या तुमने पापा को किस किया श्यांगी कहती है छोटे बच्चे ऐसा सवाल नहीं पूछते है नन कहता है मैं तुम्हें और पापा को क्लोज करने में हेल्प कर रहा हूँ और तो मुझे थैंक्य बोलने छोड़कर मुझे डांट रही हो तभी वहाँ डारेक्टर परिशान होकर आता है और कहता है ये लिंसन इंटर्टेन्मेंट ये फिल्म सुटिंग रुखवाना चाहते है मेरा तो लखी खड़ाब है जो मैं ये ड्रामा डेरेक्ट कर रहा हूँ इसके बाद एक क्रियो मेंबर आकर श्यांगी को कहती है आज और सुटिंग नहीं हो पाएगा तुम घर चली जाओ इसके बाद नन कहता है डारेक्टर तुम से सही से बात नहीं कर रहा है मैं पापा को बता दूँगा जहां श्यांगी कहती है नहीं पापा को इन सब का टैंसन नहीं दो अगले सिन डारेक्टर के पास लिंसन इंटर्टेन्मेंट की आर्टिस्ट मैनेजर आकर उसे कुछ पैसे देते वे कहती है अगर ड्रामा कैंसल होगा तो ना पाइदा तुम होगा ना हमारे कमपनी को होगा तो क्यों ना हिरोईन को यह चेंज किया जाए नेक्स टे स्यांगी अपना एक सूटिंग कंप्लीट करती है जिसके बाद नन कहता है पापा पीक अप करने आने वाले हैं तब तक से तुम ट्रेस चेंज कर लो तब ही डारेक्टर आकर कल के बीवियर के लिए श्यांगी से माफि मांगता है और कुछ न्यू कोश्टम चेक करने कहता है जो की क्रियो कार में रखा था वही इदर नन और चेंज काफी देर से श्यांगी का वेट कर रहे थे जब हो नहीं आती है तो नन उसे चेक करने जाता है इदर श्यांगी कोश्टम चेक करने कार के पास जाती है तब उसे जब रण कार में बठा कर ले जाया जाता है वही उदर नन किसी को कॉल पर बाते कर तो वो सुनता है कि श्यांगी को मारना नहीं है वरना हम लोग 트ॉाबल में पर जाएंगे उसे बस अभी वेयर हाउस लेजाओ और तभी इतफाक से नन मिंग्जे से मिल जाता है और उसे बताता है कि मुमी खत्रे में है उसे वेयर हाउस लेजाया गया है ये सुनकर मिंग्जे नन को लेकर निकल जाता है पर इन दूशरी तरफ उन गुंदों का ओर्डर दिया जाता है कि उसके साथ कुछ करना नहीं है बस उसका फेस डैमेज करना है लेकिन इससे पहले कि वे कुछ करते मिंग्जे और चैन आकर श्यांगी को बचा लेते हैं अब यह चैन को मिंग्जे से काफी जैलसी होता है क्यूंकि वो श्यांगी का इतना केर करी रहा था इवन उन दोनों का साथ बैठा उसे देखा भी नहीं जाता है और दोनों को अलग बैठा कर इच होता है इसके बाद घर आकर चैन कहता है तम कार में मिंग जैसे क्लोज होने खोज रही थे न जहाँ वह कहती है तो तुम मुझे उस टाइप के लड़की समझ रहे हो चैन कहता है मजाग कर रहा हूँ और उसे अपने तरफ पूल करके किस करना चाह रहा था कि वहाँ लू आ जाता है सिचुएशन समझते हुए वह वापस जाने लगता है मगर चैन कहता है अब आ भी जाओ मूट तो तुमने वैसे ही खड़ाप कर दिया है लू से टीज करता है कि अब तो तुम एकसप्ट कर लो कि तुम्हें रिलेशन्शिप में आना है फिर श्यांगी को बताता है कि उन गुंडों को पकर लिया गया है वे लिंसेन के आदमी थे और लिंसेन इस ट्रामा को बंद करवाना चाहता है इसलिए मुझे नहीं लगता है इस ट्रामा का और सुटिंग हो भी पाएगा लेकिन कोई बात नहीं एक न्यू मोवी बन रहा है मैं ट्राइ करूंगा तो मैं कोई इसमें रोल देला सकूँ इसके बाद चैन कहता है मुझे कुछ काम है मैं घर जा रहा हूँ जब वो घर जाता है तो इंसन कहता है ये तभी घर आता है जब इसको कुछ चाहिए होता है चैन कहता है हाँ मैं तुम्हें ही मानने आया हूँ मैंने तुम्हें वांट किया था कि मेरे लोगों से दूर रहना जहाँ लिंसन कहता है यह तुम्हारा कहती है कि तुम अपने गर्डफ्रेंड को समाल नहीं पाते हो उसके पापा कहते है एक लड़की के लिए तुम्ही अपने भाई को नहीं माना चाहिए बैटर होगा तुम मेरे पसंद की कोई लड़की से साधी कर लो जहां चैन कहता है आप मुझे अपना पेट समझ रहे हैं कि आप जो बोलेंगे मैं वही करूँगा आपने कभी मुझे अपना बेटा समझाई नहीं है उसके पापा थपर मारते हुए कहते हैं तुमारी ममी सही कहती थी तुम्हें पैदा होने से पहले ही मार दालना चाहिए था ये सुनगर चैन काफी हट होता है अगले सिंग चैन वापस घराता है जां श्यांगी डिनर करने कहती है पर भोक नहीं है कहतर वो चला जाता है श्यांगी भी उसके पीछे जाती है जां वो कुछ भी पूछने से मना करता है श्यांगी भी कमफर्ट फिल कराते वे कहती है यह ठीक है नहीं पूछूंगी पर मैं हमेशा तुमारे साथ रहूंगी नेक्स दोईलू सुबा सुबा आकर अपडेट देता है कि एक famous director का film आने वाला है तो अगर तुम्हें main supporting role का भी role मिल जाएगा तो यह तुमारे लिए काफी अच्छा रहेगा लेकिन उससे पहले director एक variety show करने वाला है और उसमें जो select होगा उसी के according उसे role मिलेगा श्यांगी कहती है तब तो मेरी so के लिए काफी hard work करूंगी तब ही चैन को उसकी मा का call आता है कि मैं चैना return आ रही हूँ तो मुझे airport pick up करने आना लू सोचता है एक एक कर इसका problem बस बढ़ी रहा है इसके बाद चैन pick up करने चला जाता है जहां उसकी मा कहती है हम लोग 10 साल बात मिल रहे हैं पर तुम्हें अपनी मा को hello कैसे बोलना है ये पता नहीं है सच में तुम अपने father पर ही गए हो फिर चैन उसे अपने घर ले आता है जहां वो श्यांगी और नन को देखकर बोलती है तो तुम भी अपने father जैसे दूसरी आउरत के साथ फसे हो चैन कहता है मैं फसा नहीं हूँ और ये मेरा freedom है मैं जिसके साथ चाहे रह सकता हूँ अगले संथ श्यांगी कहती है लगता है तुमारी मम्मी को मैं पसंद नहीं हूँ मुझे क्या करना चाहिए जहां चैन कहता है तुम कुछ मत करो बस अपने room पर ही रहना मेरी मम्मी कभी ये beer हमेसा roadly ही होता है और वो अपने company चला जाता है इधर श्यांगी अपने room पर ही थी जहां चैन की मम्मी बिना नौक किये ही अंदर आ जाती है और श्यांगी गो चाय बनाने कहती है श्यांगी चाय बनाती है पर वो बिना टेस्ट किये ही उसे दूसरा green nice tea बनाने कहती है श्यांगी फिर से चाय बना कर उसे देती है मगर वो कहती है यह देखकर ही बिकार लग रहा है और पुझती है तुम यहां से कब जाने वाली हो मुझे सब पता है तुम जैसे लो लेबल की लर्किया अपने प्राफिट के लिए डारेक्टर तुकिया किसी भी रेच आत्मे को इंप्रेस करने से पीछे नहीं हटती शांगी कहती है वो सब न्यूज फेक था मैं वसी लगकी नहीं हूँ तब नन भी आकर कहता है तो मेरी ममे के साथ इस तरह से ख़ड़ाब भीयोब मत करो जहां मैं कहती है तो तुम इतनी चालाख हो कि साथे से पहले ही एक बच्चे को ममी बोलना सिखा दी हो लेकिन ना तो मैं तुम्हे कभी डार्टर इन लो मानूंगी और नहीं इस बच्चे को अपना ग्रेंड सन इसलिए मेरे सामने अच्छे बनने का प्रिटेंड मत करो और इस घर से निकल जाओ बना सही नहीं रहेगा इसके बाद नन श्यांगी से कहता है ग्रेंडमा तुम्हें बुली कर रही है मैं पापा को बता दूँगा जहां वो उसे प्रामिस करवाती है कि इस बारे पापा को कुछ नहीं बताना इसके बाद जब चैन घर आता है तो श्यांगी का फेस देखकर समझ जाता है कि इसका मूड कुछ आफ है मगर वो कुछ नहीं बताती है तब चैन नन से पुछता है कि क्या बात है जहां वह काता है मम्मी का सिक्रेट बताने के लिए आपको मुझे पांच पेस्ट्रीज देना होगा चैन काता है दो पेस्ट्रीज दूँगा नन काता है एटलिस तीन तो चाहिए ही चैन काता है एक ही मिलेगा तब नन दो पेस्टी में डिल फाइनल करके सब कुछ बता देता है नेक्स टेज चैन की ममी श्यांगी को ब्रेकफास्ट बनाने कहती है जहां चैन उसे रोकते वे कहता है यह ब्रेकफास्ट नहीं बनाएगी आपको जो खाना है वो मेड बनाएगी अगर आपको खाना अच्छा ना लगे तो मैं बना दूँगा अगर तब भी अच्छा ना लगे तो मैं आपके लिए और्डर कर दूँगा बट श्यांगी यहां खाना बनाने के लिए नहीं है उसकी ममी कहती है आखिर यह कौन है जो इतनी सान से यहां रह रही है जहाँ Chan कुछ नहीं कहता है तब उसके मोम में शांगी से कहती है तो तुम इतनी स्यंगलेस हो कि तुम इसके लवर भी नहीं हो फिर भी इस घर में रह रही हो यो सुनकर शांगी को काफी बुरा लगता है तब ही कोई दरवाजा नॉक करता है जब श्यांगी दरवाजा ओपन कहती है तो सामने एक important character lean होती है जो की एक actress थी और चैन की childhood friend भी उसके आते ही चैन की ममी चैन से कहती है यह तुमारी fiance है यह सुनकर श्यांगी कहती है तो सच में तुमारी fiance है चैन की ममी कहती है I think अब तुमें घर से निकल जाना जाए इधर चैन explain करना चारा था मगर वो तो गुसा से निकली जाती है तब चैन अपनी ममी से कहता है जब हमने engagement किया ही नहीं है तो यह मेरी fiance कैसे है लीन कहती है बर तुमारी ममी हमारे साधी के लिए agree है जहां चैन कहता है लेकिन मैं नहीं हूँ और श्यांगी को जाने से रोकता है श्यांगी कहती है मैं ही बेवकुफ थी जो तुमारे पीछे पीछे हो रहे थी तुम तो कभी मेरे साथ relationship पे आना ही नहीं चाते थे किनकि और रेड़ी तुमारी फ्यों से है यह family का excuse तो तुमारा बस एक बाहना था श्यांगी कहता है तो तुम्हें मुझे पर trust ही नहीं है मैंने नहीं सोचा था तुम मेरे बारे ऐसा सोचोगी और वो चला जाता है फिर श्यांगी सोचती है लगता है मैंने कुछ ज़्यादा ही बोल दिया मुझे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था उसे काफी बुरा लगा तब तक लीन भी चली जाएगी लेकिन जब वो रात को घर आती है तो लीन वही थी लीन उससे कहती है मुझे लगा तुम चली गई तब तक से चैन भी कमपणी से वापस आ जाता है और श्यांगी से पूछता है तुम अंदर अब तक से क्यों ने गई हो और लीन से कहता है यह देखकर नन भी चला जाता है चैन लीन से कहता है कल सुबह यहां सो तम निकल जाना चैन की मम्मी कहती है क्यों जब श्यांगी यहां दर सकती है तो मैं लीन को यहां क्यों नहीं रख सकती चैन कहता है इस घर का उनर मैं हूँ जहां उसकी मम्मी कहती है तुम पहले भी मेरा बात नहीं सुनते थे और आज भी नहीं सुन रहे हो तुम सच में अपने फादर जैसे ही हो एक ही खुन बहर रहा है तुम सबका तुम्हारे और तुम्हारे फादर के वज़ा से मैं बिमार होई थी तुम मेरा गलती थे, तुम्हारे वज़ा से मुझे उस आत्मी से साधी करना पड़ा चैन कहता है, अगर मैं आपका गलती था, तो आप वापस आई ही क्यों जहां वह कहती है, क्योंकि मैं तुम्हें सुधारना चाहती हूँ ताकि तुम अपने पापा जैसा ना बनो यह क्या चीज का मैडिसीन ले रहा है, नेक्स्ट एलीन, श्यांगी को दिखा कर चैन से चिपकती है, जो कि यह देखकर श्यांगी गुसा से निकल जाती है और लोग को कॉल करके कहती है, एक्टिंग क्लास कब से है, मुझे आज से प्रेक्टिस करना है लोग कहता है, एक्टिंग क्लास तो कल से है, फिर पुछता है क्या चैन के साथ लड़ा हुआ है तब श्यांगी को मिंजे का कॉल आता है और अगले सीन हम दोनों को एक रेस्टो में देखते है जा मिंजे भुषता है क्या बात है तुम्हारा मोड कुछ सही नहीं है श्यांगी कहती है क्या मैं इतनी उदास लग रही हूँ मिंजे कहता है जब तुम अपना इमोशन्स भी ने छुपा पाई हो तो सो कैसे जीतोगे फिर कहता है क्या चैन के वज़े से मूड आप है वैसे तुम मेरा आफर एकसेप्ट कर सकती हो मैं अब भी तुमारा वेट कर रहा हूँ हाँ पता है तुम मुझे फिर से रिजट करने वाली हो इसलिए कुछ मत ही कहो तो ही अच्छा है मैं तो बस तुमार कमपोर्ट फिल कर आ रहा हूँ वहीं दूसरी तरफ लू चैन को टीज करता है जहां वो उसे उसके आफिस से जाने कहता है और लू भी जाने से पहले एडवाइस देता है कि गर्फ्रेंड को मनाने के लिए अपना एटिचूट थोड़ा कम करना और उसे कुछ गिफ्ट देना और हम देखते हैं चैन सच में श्यांगी के लिए गिफ्ट खड़िता है इदर श्यांगी घर आती है तो लीन कहती है मुझे लगा था अब कि बार तम घर से चली ही गई हो लगता है इंसल्ट होकर इस तम घर से निकलोगी श्यांगी कहती है पहले तम अपना देखो कई मुझसे पहले चैन तुम्हें यहां से धक्के मारकर न निकाल दे वहीं उन्हें ऐसा देख नन सोचता है लगता है ग्रेंट पा को बता नहीं होगा कि सब ममी को बुली कर रहा है और इधर स्यांगी सोच रही थी कि क्या चैन सच में बिमार है तभी उसके दादा जी चैन का घर आते हैं जान नन बताता है कि यह अईटी ममी को बुली करती है तब लीन कहती है I think आपको अपनी डाटर को यहां से ले जाना चाहिए दादा जी चैन से कहते हैं तुम्हारे कहने पर मैंने श्यांगी को यहां रहने के पर्मिशन दिया था, पर लगता है आप मेरी डॉटर के साथ साइसे ट्रिट नहीं हो रहा है, तो मैं इसे अपने साथ ले जा रहा हूँ, नन कहता है ग्रेंटपा मैं आपको हेल्प के लिए बुलाया था और आप है वो चली गई, अब next month तुम lean से engagement करना, लेकिन जन मना करता है, तो वो कहती है तुम चाहते हो या नहीं, कि मैं तुम्हें प्यार करूँ, तो तुम्हें वही करना होगा जैसा मैं कहूंगी, जन कहता है आप लोग कैसे parents से जो मेरा feelings का care है नहीं करते, सिर्फ मुझे control करना जाते हैं, उसके ममी थपड माते वे कहती है, अपने पापा के साथ मेरा computer मत करो, तभी नन आकर कहता है, तो मेरे पापा को मत मारो, अब चैन नन को वहां से लेका चला जाता है, जन नन पुछता है, क्या वो सच में आपकी ममी है, उसने आपको क्यों मारा, आप और ममी तो म उसे कभी नहीं मारते हो, चैन कहता है, किनकि वह मुसे प्यार नहीं करती, तब नन उसे हग करते हैं, मैं हमेसा आपसे प्यार करूंगा, नेक्स्ट मॉर्निंग, लीन चैन की ममी के लिए breakfast ready की थी, जहां नन उसके बनाए breakfast में toothpaste मिक्स कर देता है, और जब उसकी ममी टेस्ट करती है, तो लीन को काफे सुनाती है, फिर लीन देखती है, ये सब नन का काम है, वो उसे लेकर चैन की ममी को बताती है, कि ये बदमास इस बच्चे का है, जहां चैन की ममी कहती है, ना चैन के पापा को कोई मैनर है, ना चैन को और ना है उसके बच्चे को, और नन को मानने बदमास है बड़ा होकर और बदमास ही करेगा जिस पर चैन कहता है ये मेरा बच्चा है तो तुम्हें फिकर करने का ज़रत नहीं है और नन से पुछते है क्या सच में तुम्हें उनके साथ प्रैंक किया था जावा कहता है हाँ मैं तो उन्हें बस सबक सिखा रहा था चैन लाता है जहां दादाजी फोनिस पीकर में रखने कहते हैं और चैन का आवा सुनकर ही कॉल काटने कहते हैं बर नन अपने बातों से दादाजी को即ृ बहला किसी तरह उन दोनों को बात करवाई देता है मगा चैन बस इतना कहता है कि अपना खयाल रखना तब नन कहता है इसलिए आप अब तक से सिंगल हैं सिंसी प्रता है और लीन कॉफी लेकर चैन के पास जाती है और उसे चिपकने लगती है फिर कहती है मुझे पता है तुम अपनी मम्मी के साथ अपना रिलेशन ठीक करना चाह रहे हो तो तुम्हें जब मेरे धूई यह अपोचिनिटी मिल रहा है तो तुम इसे उस स्यांगी के गवां क्यों रहे हो लेकिन चैन उससे कहता है बैटर होगा अगर तुम उससे सुनना नहीं जाती हो तो चली जाओ इसके बाद चैन नन के साथ सो रहा था लेकिन अपने मम्मी और लीन के टैंसन से उसे नीद नहीं आ रहा था वह मैडिशन खुछता है पर वह भी खतम हो च इतने गए हैं यह संबकर वह चैन को कॉल करती है जमारे घर के बहार हूं शागी जल्दी से चैन के पार जाकर कहती है तुम आने से पहले बताया क्यों नहीं अगर मैं कॉल नहीं करती तो तुम बहार रहते तब चैनो से हक करते हूं क्या तुम मेरे लिए वरीड हो मुझे तुम उसे अब तक से गुस्वा उ हो शांगी कहता है आफ कॉस मैं वरीड हूँ शायन कहता है मैं बस तुमने देखना चाहता تھा शांगी ुकूश्ती है क्या तुम घर वापस जारा चाहते हो जहां वह कता है नहीं तब शांगी उससे अपने रूम ले आती है और पुछती है तुम इतने परिशान क्यों हो तुम उसे शेयर कर सकते हो चैन बताता है कि लिंसन के गढ़ में आने के बाद ममी और पापा का डैवोस हो गया था फिर ममी एबरोट चली गई और मुझे से कभी कांटक्ट ने की उस टाइम आए 13 साल का था तब से मुझे ना ममी का प्यार मिला ना पापा का लेकिन अब जब वो वापस आई है तो मैं बस चाहता था कि अगर मैं उनके साथ थोड़ा सा आविडियन्ट रहू तो वो मुझे से प्यार करेगी लेकिन इस वज़े से तुम्हें इतना कुछ सेय ना पड़ा शांगी कहती है don't worry मैं तुमसे गुसा नहीं हूँ तब चैन उसे एक gift देते हुए sorry कहता है शांगी कहती है गलती तो मेरा भी है मुझे पता था कि तुम लेन से प्यार नहीं करते हो फिर भी मैं तुम पर गुसा थी चैन कहता है बस तुम मेरे साथ रहना मुझे हो कुछ न इसके बाद चैन explain करता है कि वो लड की मेरी friend है फियांसे नहीं है और मैंने उसे घर से चले जाने कहा है दादाजी कहते है अगर तुमारे ममी नहीं मानी तो चैन कहता है तो मैं घर से निकल जाऊंगा और यहां शिफ्ट हो जाऊंगा दादाजी कहते है यहां क्यूं जहां पर समझाता है कि अगर मैं दुस्रे जगर रहूंगा तो वो दोनों वहां भी चली जाएंगी लेकिन अगर मैं यहां रहूंगा तो वो लोग यहां नहीं आएगी इस पर दादाजी करते ठीक है पर तुम गैस्ट रूम में रहना होगा फिर चैन नन को लाने जाता है जहां उ अब लीन को यहां रखेंगी तो मैं ही इस घर से चला जा रहा हूं जहां उसकी मम्मी कहती है अगर इस घर से तुम गये तो तुम ही अपना बेटा में कभी नहीं मानूंगी तब चैन तो चला जाता है तब उसकी मम्मी लीन से कहती है वो श्यांगी मैं ऐसा क्या है जो तु मुहारे लिए एक सर्प्राइज है और वो तुम्हें सो में जाकर पता चलेगा और सर्प्राइज यह होता है कि उसके साथ तक सो में नन भी पाटिसिपीट करता है यह देख वह काफे खोश होती है लेकिन फिर उसे पता चलता है कि सेम ग्रूप में लिन भी है और अब करने कहती है जहां नर्वशनेस के करण श्यांगी सही से एक्टिंग नहीं कर पा रहे थी इसलिए टीचर श्यांगी को थोड़ा और इंप्रोब्मेंट करने कहती है नैक शिन श्यांगी तो लड़की से बाते करते वे सुनती है जहां वे फेमस एक्टर यह के बारे बात कर उसने भी इस सो में ईससा लिया हैं पिर जब Siangie उसे दे खती है तो वह Siangie को देकर 240 करता है श्यांग सुष्टी है देकर ही कितने ख़़ुस लग रहा है फिर नन उसे च then के पास ले जाता है ऐ करती है तो लिए जहां व्हकाता है मैं इस हो४ का प्रोडियूशर हो और पूछ रही हो मैं यहां क्यों हूँ वैसे मैंने सुना है लिन भी सो में है सिम तुम्हारे ग्रूप में तुम कहो तो मैं तुम्हारा ग्रूप चेंज करवा सकता हूँ श्यांगी कहती है अगर मैं ग्रूप चेंज करूंगी तो उसे लगे का मैं उसे डर गई हूँ वहीं दुशे करब दो लड़की आपस में बाते करती हैं कि सो का प्रोडूसर चैन इंटर्टेन्मेंट का CEO है काफी हैंसम है वो और उन्हें बाते करता लिन सुन लेती है लेन उनसे पूछती है चैन कहा है जहां एक बताती है कि हमने उसे डिरेक्टर के साथ देखा था और उन्हें लगता है कि दोनों एक दुशे से क्लोज हैं पर जब लेन चैन के पास जाती है तो श्यांगी और उसका लवी डवी बाते सुन गुस्ता जाती है तब ही उससे यह और उसे बताता है कि मैं तुमारा फैन हो लीन कहती है मैंने सोचा नहीं था कि इतना फैमस एक्टर मेरा फैन होगा और उसे श्यांगी क्या अगेंस्ट करती है वह कहती है मैं श्यांगी के साथ सेम ग्रूप में हूँ पर उसका एक्टिंग इतना खराब है कि लग रहा है मै भी उसके वज़े से first round में eliminate हो जाऊंगी Actually उसके जैसी unprofessional actor कहां समझ पाएगी कि actor कितना hard work करते हैं अगले सिन सभी candidate के बीच में एक छोटा सा game खेला जाता है जिसमें एक किसी को drum बजाना होता है और बागी को book pass करना रहता है Drum के बजने के बंद होने के साथ ही जिसके हाथ में book होगा उसे सवाल पूछा जाएगा अब यहाँ इड्रम बजाता है और जैसा ही book श्यांगी के हाथ में आता है वो बजाना बंद कर देता है इसलिए वो श्यांगी से सवाल करता है कि जब तुम एक आइडल हो तो अपना professional काम छोड़ कर एक्टिंग के field में क्यों आई हो जा श्यांगी कहती है क्योंकि मुझे acting का भी sock है यह फिर पूछता है क्या तुम लगता है कि तुम एक अच्छी active बन पाऊगी जहांब करती है मैं hard work करूंगे यह कहता है तो फिर यह भी याद रखना कि इस profession को कैसर expect करते है इसके बाद एक दुश्री candidate पुछती है क्या तुम एक को जानती हो वो सिर्फ तुमी को target क्यों कर रहा था श्यांगी करती हो पता नहीं अगले सिर्फ फिर श्यांगी से कहता है जब तुम एक्टिंग का feel choose की हो तो इस professor का respect करना और hard work करना फिर हम देखते हैं वो घर आकर अपने एक्टिंग का real self करती है जहां चैन भी उसका help करता है दादाजी कहते है ठीक ठाक acting है बर थोड़ा all improvement का ज़रत है और फिर सब को सोजाने कहता है इस पेसली चैन को gas room में लेकिन नन तो अंदर से दरवाजा बंद कर देता है तब श्यांगी उसे अपने room लियाती है जहां चैन उसे tease करता है कि तुम चाती थी कि मैं तुमारा room आओ तुम्हें पता भी ही है कितने dangerous है और वो श्यांगी से काफी close था तो वो अपना eyes बंद कर लेती है बर चैन तो बस उसे tease ही कर रहा था next morning लो उनके घर आकर चैन को एक love story book देते वे कहता है तुम तो सच में काफी लग्की हो जो इतने बड़े शीयों की फ्यांसे हो तब नन कहता है यह मेरे पापा की फ्यांसे नहीं है अब श्यांगी के जाने के बाद वे आपस में पाते करती है कि लगता है चैन की बेटे का अपनी स्टेप मदर के साथ अच्छा relationship नहीं है दूसरी कहती है मैंने सुना है चैन और श्यांगी का extra fear है वह दूसरी तरब इन सब से श्यांगी का mood off था तभी मा मिंजे आकर श्यांगी को comfort feel कराता है और कहता है तुम चाहो तो हम लोग अभी भी relationship में आ सकते है नन कहता है अंकल आप ममी को इस तरह approach नहीं कर सकते जा मिंजे कहता है तो क्यों न तुम भी अपना mood change कर लो और मुझे अपना पापा बना लो मैं तुमें daily snacks and ice cream खिलाऊंगा नन सुचता है बात तो सही है अंकल के पास snacks का कभी कमी नहीं होगा लेकिन फिर कहता है नहीं बट मैं आपके साथ snacks खा सकता हूँ ये सुनकर श्यांगी हस परती है फिर मिंजे श्यांगी को dinner के लिए offer करता है जो नन भी जाने के लिए excited होता है फिर तभी वहाँ श्यांगी आता है तो मिंजे को यहां देख उसे स्यांगी से दोड़ रहने कहता है लेकिन उल्टा मिंजे उसे और गुस्ता दुलाता है कि मुझ पर ध्यांदने ने सच्छा है कि तुम अपने व्यूमर पर ध्यांदो यहाँ पुरे टीम को पता है कि लीन तुमारी फ्यॉन से है वस अच्छा ही है आज नहीं तो कल श्यांगी तुम्हें गिब अप करी देगी तब मैं मौके का फाइदा उठाने के लिए तयार हो इसके बाद श्यांगी के पास जाकर कहता है क्या बात है क्या लीन तुम्हें फिर से परिचान कर रही है बट डोंट वरी मैं सब हैंडल कर लूँगा तुम बस मुसे गुसाना ने तुम जब मुसे गुसाती हो तो मेरे दिल को हट होता है यह सुनकर श्यांगी कहती है यह सब बोलना तुमने कहां से सिखा जहां चैन कहता है नन ने एक लव स्टोरी बुक दिया था यह सुनकर वो हसने लगती है फिर श्यांगी अपने रियल सेल के लिए चली जाती है तब चैन लीन को अपने पास बुलाता है और कहता है तुमने यहां जो हमारे बारे व्यूमर फैलाया है अगर मैं तुम्हें एक्सपोज कर दूँ तो तुम्हें पता भी है तुम्हें कितना इंबरास होना पड़ेगा और उसे आखरी वार्मिंग देता है कि मेरे साथ गेम खेलने का कोशिस मत करो किम्पि यह एब रॉड नहीं है यहां तुम्हारे एक गलती के वज़े से तुम्हारा पुड़ा करियर बरवाद हो सकता है अगले से इन रियल्सल साइट हम श्यांगी और लीन को देखते हैं जहां टीचर उन्हें पहले स्क्रिप्ट समझाती है फिर वह रियल्सल करती है यहां जान बुझकर लीन श्यांगी को बुली करती है जहां नहीं मानने कर रहता है वहां भी वह उसे मारती है और यह सब यह देख रहा होता है इसके बाद वह श्यांगी वह आइस पैक देता है श्यांगी सोचती है कितना हजीब है यह कभी मुसे धंग से बात नहीं करता है तो कभी मेरे कियर करने लगता है वेल नेक्षिन उनका फाइनल पर्फॉर्फॉर्मेंस स्टार्ट होता है लेकिन यह लीन जान बुझकर स्क्रिप्ट थोड़ा चेंज कर देती है और ऐसा सो कराती है कि यह सारा मिष्टेक श्यांगी का है इसके बाद जब मैंटर भी उनके पर्फॉर्मेंस पर कमेंट करते हैं तो वे श्यांगी को अपने एक्टिंग में इंप्रोब्मेंट करने कहते हैं पर यह कहता है अगर performance script के according नहीं हो रहा है तो mistake सिर्फ एक person का नहीं है वहीं सो का director कहता है किंकि श्यांगी एक new actor है तो इस तरह का mistake होना लाजमी है और उसे और अधिक hard work करने कहता है इधर चैन लो से कहता है पता करो lean का और क्या side business चर रहा है अब social side पर सब सियांगी के poor acting का खिल्ली उड़ाते हैं जो देख के उसे बिल्कुल भी अच्छा ने लगता है तब नन आकर उसे comfort feel कराता है कि मम में तुम बहुत अच्छा acting करती हो नेक्स येन हम देखते हैं चैन अपने father को visit करने hospital जाता है जहां उसके father कहते हैं अब मैं काफी old हो चुका हूँ इसलिए तुम जल्दी से मेरे पसंद की लर्की से साधी कर लो ताकि हमारे family business तुम आगे बढ़ा सको चैन कहता है आखरी वक्त में भी आप मुझे control करना नहीं छोड़ रहे हैं लेकिन मैं अपने मर्जी ससाधी करूँगा और वहाँ से वो चला जाता है लेंसें चैन को रोकता है कि बचपन से इस family का सब कुछ तुमारा है बट अब मुझे भी share चाहिए जहां चैन कहता है तुम्हारा कुछ थाई कहां जो तुम्हें तुम्हें तुम्हारा share मिलेगा और उनका ये बात लिंड सुन लेती है फिर लेंसें के जाने के बाद वो चैन से कहती है तो तुमने मेरे सारे events कैंसल करवा दिये जहां वो warn करता है कि अगर इसी तरह तुम्हारा हरकत रहा तो भूल जाओ कि तुम्हें में करियर पर success होने भी दूँगा सिंसेट होता है और चैन घर वापस आता है जहां से अंगी पुछती है क्या बात है चैन बताता है वही family melodrama ममी मेरे लिए फ्याम से चूज करी है तो पापा मेरे लिए लड़की मुझे इन सब खादत हो गया है पर फिर भी अपने आपको helpless फिल कर रहा हूँ श्यांगी करती है टेंसर ने लो कोई तुमारे लिए कुछ भी चूज करे मैं किसी को तुमारे पास नहीं आने दूगी क्यूंकि मैं हमेसा तुमारे साथ रहूंगी वहीं अब श्यांगी के सो का second round स्टार्ट होता है और इस बार उसके ग्रूप में ई और एक दूशी लड़की होती है तो वह अपना एक्टिंग स्टार्ट करते हैं जहां ई उसे गाइड करता है यहां उसके ग्रूप की एक मेंबर श्यांगी से काफ़े इंप्रेस होती है क्यूंकि अपने स्क्रिप्ट के साथ साथ उसे बाकी का भी स्क्रिप्ट याद था वह अपने टीमेट को डाट रहे थी कि तो पुछती है तो उस दिन इस्टेज पर मेरा सपट क्यों की है जहां वह कहता है कि कि मैं अनभा नहीं हूँ वहीं दुश्य तरफ लीन अपने टीमेट को डाट रहे थी कि तुम्हें तो एक्टिंग करना आता ही नहीं है उसी टाइम ई भी वहां आता है और उस लड़की को कमपट फिल कराता है जहां वह कहती है यह फर्स टाइम नहीं है इधर हम देखते हैं श्यांगी के टीम के उस लड़की को लिंच सेंड कॉल करता है और कहता है श्यांगी को सो से हटाना है तुमें अगले सिंश श्यांगी का ग्रोप फिर से रियल चल कर रहा था जहां टीचर श्यांगी से कहती है गुड तुम्हारा एक्टिंग में काफे ज़्यादा इंप्रोब्मेंट हुआ है इसके बाद ब्रेक टाइम स्यांगी चैन के लिए एक गिफ्ट तेयार कर रहे थी जो कि E ले लेता है और देता ही नहीं है और उसी टाइम चैन वहाँ आ जाता है तो E करता है श्यांगी ने ये मुझे गिफ्ट करा है श्यांगी करती है मैंने उसे गिफ्ट ने दिया है उसमें छीन लिया है वह गिफ्ट तुम्हारे लिए था लेकिन चैन तो तब भी जालस हो रहा था इसके बाद श्यांगी चैन के साथ नन का रियल सल देखने जाती है वहीं ई लीन को प्रॉप रूम से बाहर निकलते वे देखता है और जब नन अपना रियल सल करता है तो हम देखते हैं उसका वायर कटा हुआ था जिस वज़े से वह गिर जाता है लेकिली चैन और श्यांगी मिलकर से बचा लेते हैं जिसके बाद श्यांग सभी टीम मिमबर को इस एक्सिडेंट का एक्स्प्लेनेशन मांगता है जहां प्रॉप मास्टर बताता है मैंने काफी बार सब कुछ खुद से चेक किया था सब ओके था जब कोई इसके रिस्पांसिबियटी नहीं लेता है तब यह बताता है कि मैंने लिन को प्रॉप रूम से बहार निकलते देखा था लेकिन लिन यह एक्सेप्ट करने से रिफ्योज कर देती है और ब्लेम उसकी टीमेट पर लगा देती है जहां चैन कहता है मुझे पता है तुमी ने ऐसा किया है इसलिए इस सो से कुईट कर लो अगर अपना करियर बचाना है तो और तब चैन की मम्मी आकर कहती है विदाउट मेरे पर्मिशन और विदाउट इविडेंस तिम किसी को सो से कुईट ने करवा सकते और लीन को बचाने के लिए उसकी टीमेट पर सारा ब्लेम लगा देती है चैन कहता है लीन को बचाने के लिए आप सारा ब्लेम दूसरे पर लगा दी है जिस पर उसकी मम्मी कहती है लीन तुमारी फ्यांस से है तुम्हे उस पर ट्रस्ट करना चाहिए चैन कहता है आप क्यों हमें से मेरे फिलिंग्स को कंट्रोल करना चाहती है उसकी मम्मी कहती है तुम बिलकुल अपने फादर जैसे हो तुम्हें पैदा होने के साथ माल देना अच्छा रहता तब शैंगी गुसार से कहती है कौन पैरंट्स अपने बच्चों के साथ ऐसा ट्रेट करता है आप सच में मा कहलाने के हगतार नहीं है इस पर चैन की मम्मी उसे थपर माते वे कहती है तुम होती को न मुसे बात करने वाली जहां चैन कहता है मैं इसा लाइक करता हूँ अब यह सुनकर शैंगी काफी खोश होती है वहीं यह बड़ा अपसेट होकर पुछता है कि तुम हो चैन रिलेशन्शिप में हो शैंगी कहती है अभी तक तो नहीं यह सुनकर वो खुश होते वे कहता है चलो तब रियल सोल करते हैं वहीं दूशी तरब चैन नन के साथ होस्पिटल में था जहां कुछ दिर बाद स्यांगी उनके लिए खाना लेकर आती है तो नन उसे बताता है कि पापा थोड़े परिशान है तो उनके किस करोगी तो वे ठीक हो जाएंगे तब श्यांगी चैन को एक गिफ्ट देती है और कहती है इससे तुमको अच्छा निदाएगा फिर वो श्यांगी को घर जाने कहता है किंकि कल उसे सो में जाना भी था नन कहता है पापा आप भी ममी के साथ घर जाओ लेकिन श्यांगी कहती है चिपचप से सो जाओ तुम पापा तमारे साथ ही रहेंगे नन चैन से कहता है ममी आपका कितना केर करती है आपको उनके साथ होना चाहिए वरना आप सिंगल ही रह जाओगे चैन पूछता है तो मुझे क्या करना चाहिए और अब नन के अडवाइस से चैन स्यांगी को रॉमेंटिक मेसज करता है जिसे देख स्यांगी को होसी आता है और वो रिप्लाई करती है कि बेकार से डायलोग है नन कहता है आप फिर से मेसज करो उससे अच्छा लगाया बट वो बोल नहीं रही है चैन कहता है बेटा पहले तुम तो सो जाओ नेक्स डेख स्यांगी अपना रियल्चार कम्प्लीट कर ब्रेक लेती है तब मिंजे आकर कहता है तुमने कहा था तो मेरे साथ डिनर करोगी तब पीछे से चैन भी उसे अपने साथ डिनर में ले जाने का आता है वह उसी टाइम ये भी साथ में डिनर करने के लिए श्यांगी को बोलने आया था अब श्यांगी को बड़ा इंबारस फिल हो रहा था कि किसके साथ डिनर कर जाए और वो चैन को सलाक्ट करती है तुम का हो तो हम लग स्वापिंग पर चल सकते हैं या फिर मैं तुम्हें पॉकेट मैनी ही दे देता हूं और श्यांगी देखती है कि उसने 30,000 ट्रांसफर करा है वह कहती है 30,000 बला को पॉकेट मैनी देता है सिर्फ होता है जहां नन अपने फ्रेंड से मिलने औरफनेज जाता है और वहाँ से आने के पाद चैन और श्यांगी को मसका लगाता है कि मैं कुछ दिनों के लिए मेरे दोस्त को यहां इन्वाइट करना चाहता हूं चैन कहता है अगर वह यहां आएगा तो तुम दना एक रूम में रहोगे फिर मैं कहां सौँगा नन कहता है आप इस उपचिनिटी का यूज करके मुमी के साथ रह सकते हैं चैन कहता है अच्छा ठीक है मैं औरफनेज के हेट से बात करूँगा अगले सिन नन का फ्रेंड नन के घर आता है इसलिए चैन सोने के लिए श्यांगे का रूम जाता है अभी लू श्यांगे को कॉल करके ट्रेंडिंग न्यूज देखने कहता है जहां उन्हें पता चलता है कि किसी ने ये ओनलाइन पोस्ट करा था कि श्यांगे, सियो चैन, एक्टर ई और केपप आडल मिंग्जे तीनों को एक साथ डेट कर रही है लू कहता है अभी किसी भी कमेंट पर कोई रिस्पॉंस नहीं देना पहले मैं पता करता हूँ कि ये किसका काम है and then मिंग्जे और ई के साथ सब कुछ खिलियर करना होगा और तभी चैन अपने सोसल मीडिया में पोस्ट करता है कि हम अभी तक कपल नहीं है अब तक से मैंने उसे प्रपोज नहीं किया है ये देकर लू माथा पिट लेता है कि तुम ये पोस्ट करके मेरा परिशानी और बढ़ा रहे हो और रिक्लेस्ट करता है कि अभी और कुछ पोस्ट नहीं करना श्यांगी चैन से करती है कि इन सबसे तुमारे कमपनी को एफेक्ट पड़ेगा जहां वह करता है डोंट वरी मैं हैंडल कर लूँगा नेक्स टेल लू श्यांगी को बताता है कि ये काम तुमारे टिम मेट का है उसे लिंसर ने ऐसा करने का था श्यांगी उसके पास जाकर पुछती है तुम ऐसा क्यों कर रही हो अगर तुम्हीं लग रहा है कि मैं डर कर सो से कुईट कर लूँगे तो मैं असा नहीं करूँगी वो लग्की कहती है विदाट इविडेंस तो मेरा कुछ भी नहीं बिकार सकती हो जहां लू कहता है तुम्हें हराने के लिए इविडेंस नहीं श्यांगी अपने performance ही तुम्हें बीट कर सकती है तब चैन की ममी कहती है लगता है तिमको ज़्यादा ही overconfidence में हो और यहां उन्हें पता चलता है कि चैन की ममी आज के सो की guest mentor है यह जानकर वो आप doubt में रहते हैं कि पता नहीं क्या result होने वाला है पर नेक सिंड कैंडिडेट के elimination का time आता है जहां उनके perform के according mentor को vote देना था रूल के according कम vote वाले candidate को eliminate होना था तो यह श्यांगी के team का perform प्ले किया जाता है जहां उनका romantic scene देखकर चैन को jealousy होता है तो बाकी perform देखकर सभी श्यांगी का तारीफ करते हैं इसके बाद सभी mentor voting करते हैं जिसमें E को सबसे highest score मिलता है और श्यांगी एंड उस लगकी को same vote मिलता है जहां director final में जाने का पुचिने कि श्यांगी को देता है इसलिए अब वो लड़की eliminate हो जाती है यह नीच पाकर लिंसन का पारा और गरम हो जाता है इधर E finalist बढ़ने के खोशी में श्यांगी को अपने साथ dinner के लिए invite करता है वह इन दुर्शी तरफ चैन की ममी चैन को बुला कर कहती है तुम घर वापस कब आओगे चैन कहता है जब तुम मुझे control करना छोड़ दोगी और अब मैं ठक चुका हूँ मुझे सांती सब जीना है उसकी ममी कहती है अगर तुम मेरा बात नहीं सुनोगे तो मैं यहीं यह मा बेटे करिस्ता खतम कर दूँगी चैन कहता है जैसा आपको ठीक लगे आप अपना ख्याल रखना इन फीजर में आपसे और कभी contact नहीं करूँगा और वो अपने ममी को goodbye करकर चलते बनता है इसके बाद उसकी ममी गुसा से lean से कहती है तुम एकदम ही useless हो जो एक लड़के को approach तक नहीं कर पाई तुम्हारा मैंने कितना help किया है पर तुम किसी काम के नहीं हो बीन से चलती है अब ये चैन और उसकी ममी में किसी काम के नहीं लग रहा है मुझे किसी तरह ये सो जीतना होगा ताकि मेरे केरियर इस्टेबल रहा है वहीं स्यांगी और इनर करके वापस आते हैं जहां ई उसे अपना feeling कनफेस करने के लिए रोकता है मकर तब तक माच चैन आ जाता है तो ये पुछता है क्या तुम लग दोनों साथ में रहते हो पर तुमने तो बताया था तुम लग रिलेशन्चिप में नहीं हो तब श्यांगी कहती है हम लग रिलेशन्चिप में नहीं है बट हम लग साथ रहते हैं तब ही बीना अपना feelings एक्ष्पेश किये ही चला जाता है जिसके बाद श्यांगी के हाथो में टेडी बी ओर देगता है तो वो तुम्हें like करता है श्यांगी कहती है नहीं वो तो हमेशा मुझे डाटे रहता है श्यांगी देवह कहता है कल मैं तुम्हें इसे बड़ा टेडी दूँगा और अंदर जाकर वो टेडी नन को दे देता है नेक्स्ट इस यांगी चैन का साइकर्ट्रीर से मिलती है जहां वो कहता है अब चैन का इंसोम्निया और एंसाइटी डिसोडर नॉर्मल है तो अब तुम लोग एक हेल्दी रिलेशन्शिप स्टार्ट करने का ट्राइ कर सकते हो नेक्स्ट इस यांगी के लिए एक बड़ा सक्ट एडी लाता है तो वो देखकर खूश होती है कि सच में कितना जेलस इंसान है सिंसिट होता है और शियांगी का फाइनल राउंड स्टार्ट होता है जहां उसकी कम्पिटिटर लीन थी लेकिन यहां लीन बड़ा सौक्ट रहती है क्योंकि वह कई शियांगी के अब काफी अच्छा परफॉर्म कर रही थी वह सौचती है मैं शियांगी को जीतने नहीं दे सकती तब उस एल इंसान का याद आता है वह इंसान को कॉल करके कहती है क्या तुम अपने भार को हराना चाहते हो जहां वह कहते है तुम तो उसके फ्यॉन से हो तो मैं तुम पर ट्रॉस्ट क्यों करूँ लीन कहती है मैं अपना image build करने के लिए उसे approach कर रही थी बट मैं उसे like नहीं करती अगर तुम मेरे साथ corporate करोगे तो फाइदा हम दोनों कोई होगा दुश्री तरफ श्यांगी अपना script याद कर रही थी जह नन चैन से कहता है पापा ममी नर्वस है तो आप उसको किस करो ममी को अच्छा लगेगा वहीं हम देखते हैं कोई उनका ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था अब अगले सीन न्यूज वाइरल हो जाता है कि श्यांगी जिसका एज 20 साल है उसका 5 साल का एक बच्चा है अब इस न्यूज के बाद चैन की PR मेनेजर कहती है कितनी बार मैंने कहा है तुम दोनों क्यारफूल रहना इस न्यूज को दबाने के लिए मुझे कितना पैसा फेकना पड़ा है और चैन से कहती है बोर्ड मेंबर अब इस मैटर पर एकस्प्लेनेशन मांग रहे है इसके बाद मीटिंग में चैन बाकी मेंबर से पुछता है आपके आपनियन से मुझे आप क्या करना चाहिए जहाँ एक कहती है श्यांगी को इंपोर्टन नहीं है इसलिए उसे सो से निकाल कर उसके साथ कॉंट्रेक्ट हटा लेना बेटर रहेगा चैन कहता है पर मैं ऐसा नहीं करना चाहता अब चैन के साथ बाकी कर भहस होता देख लू और उसकी प्यार मेनेजर सब को समझाते हैं कि श्यांगी का पॉपलरिटी अभी इतना बढ़ने वाला है कि हमारी कमपनी को प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा जहां एक कहती है ठीक है पर अगर लॉस हुआ तो इसका रिस्पोंसिबिलिटी चैन को लेना पड़ेगा जहां चैन भी रिस्पोंसिबिलिटी लेने के लिए तयार हो जाता है इसके बाद लू श्यांगी को बताता है कि चैन ने तुम्हारे लिए बहुत बढ़ा रिक्स लिया है इसलिए तुम्हें अपना बेस्ट से बेस्ट देना होगा शाथ ही सियांगी और नन कर डियने टेस्ट करवाने का अरेंज भी करता है ताकि सोसल मीडिया पर सबका मुझ बंद करा सेके कि नन उसके बच्चा नहीं है दूसरी तरब चैन के फादर लिंसेन और चैन से कहते हैं अब मेरे तबियत काफी बिगड़ चुका है इसलिए मैं तुम दोनों को दो महने का टाइम दे रहा हूँ जो भी अपने अपने कंपनी में ज़्यादा प्रॉफिट करेगा वो फैमिली बिजनेस को आगे बढ़ाएगा इस पर दोनों ही एगरी करते हैं वहीं दूसरी तरफ नन कहता है यह टेस्ट तो मिनिंगलेस है क्योंकि मैं तुम्हारा ही बच्चा हूँ और रिजल्ट में भी यही निकलता है इससे दोनों ही काफे जादा सौक्ट रहते हैं वे नन से पुछते हैं कि ऐसा कैसे पॉसिबल है जहां वह कहता है मुझे नहीं पता मैं तो दोजाद च्चाबिस में पैदा हुआ हूँ शांगी कहती है तो तुम पास्ट में कैसे आ गए नन कहता है पता नहीं उस दिन में पापा के साथ हाईडन से खेल रहा था पापा मुझे डूर रहे थे और उस वक्त ये नेकलेस ग्लो हुआ फिर मैं अपने आपको वहाँ पाया जब तुम्हारे गल में आग लग गया था तब मैंने ही फायर मैन अंकल को बुला कर तो मैं हॉस्पिटल लाया था ये सुनकर दोनों को ही उसके बातों पर बिलीव नहीं होता है फिर चैन कहता है इस पैटरनीटी टेस्ट से हम लोग क्लियरिफिकेशन नहीं दे पाएंगे आइटिंग मुझे अपने एडप्शन वाला बात पबलिक करना होगा और एडप्शन वाला बात जानकर लोग अप शियांगे को हेटफिल कमेंट करना बंद कर देते हैं नेक्शिन उनका फाइनल राउन का परफॉर्मेंस होता है जहां ओडियन्स का मैक्सिमम वोट शियांगे को मिलता है इसलिए अपने टीम की विनर वही होती है नेक्शिन ई सियांगे से पुछता है कि अतम चैन को लाइक करती हो जहां वह कहती है हाँ बट उसने अब तक से मुझे अकसप्ट नहीं किया है यह ई भी अपना लव कनफेस करता है मगर सियांगी अकसप्ट नहीं करती है इसके बाद वह अपना नेक्स रियल सर करने वाली थी तभी वहाँ चैन आकर कहता है कमपरी में कुछ प्राबलम हो गया है और तभी ठीक सियांगी के उपर का डेकोरेशन लाइट गीरता है हरेंकी चैन बचाने के कोसिस करता है मगर फिर भी दोनों को चोट लग जाता है अगले सिन डॉक्टर सियांगी से कहता है क्यूंकि तुम्हारे पेर में दोबारा चोट लगा है तो तुम्हें रिकवर होने में टाइम लगेगा और इसलिए अभी तुम्हें रेस्ट करना होगा लू कहता है पता नहीं हर परफॉर्मेंस से पहले तुम होस्पिटल क्यों आ जाती हो वहीं पियार मैनेजर परशान होकर कहती है मैं इस मैटर का पहले प्रॉपर इन्वेस्टिगेट करती हूँ और लू को सारे CCTV फुटेज चेक करने कहती है जहां उनके पास यह आकर कहता है मेरे पास आल्रेडी फुटेज है आइटिंग हमें कुछ ना कुछ एविरेंस मिली जाएगा वहीं दुश्री तरब मिंजे भी उन्हें विजिट करने होस्पिटल आता है जहां वो शांगी को केरफुल रहने कहता है और फिलाल इंजरी देखते हुए अभी सोर से कुट करने का एडवाइस देता है शांगी भी कहती है हाँ डॉक्टर और लू ने भी यही कहा है मिंजे कहता है आगे अपरचिनेटी मिलता जाएगा लेकिन उसके लिए हेल्दी रहना भी जरूरी है वही हम देखते हैं चैन को मिंजे से काफ़ी जैलसी हो रहा था इसलिए वो उसे वहाँ से चले जाने बोलता है अगले सिन प्यार मेनेजर उनके पास आती है और CCTV फुटेज दिखाती है कि श्यांगी को हट करने का काम लेन का था यहाँ वो बताती है कि यह फुटेज पुलीस को दे दिया गया है और श्यांगी को यह भी गुट निउस देती है कि तम्हारे सोर से कुईट करने के बाद भी डारेक्टर अपने निउ मूवी में तम्हारे साथ काम करना चाहा रहा है अगले सिन मिंजे श्यांगी को बिला कर पुछता है क्या कोई चांस नहीं है कि तुम चैन को छोड़कर मेरे साथ वापस आओगी जहां वो कहती है मैं सच में चैन से प्यार करती हूँ तब मिंजे कहता है कोई बात नहीं पर हम लोग फ्रेंड्स तो बने रही सकते हैं श्यांगी कहती है हाँ दोस्री तरब चैन के पापा दोनों भायों के कमपनी बिजनस पॉफिट देखते हुए चैन को फैमिली बिजनस आगे बढ़ाने का जिमा सौपते हैं और लिंसन को अपने भाय का हेल्प करने कहते हैं इससे लिंसन को काफी ज़्यादा गुस्सा आता है और वो गुंडे के थ्रोश श्यांगी को किट्नेप करवाता है पर प्लान फेल होने पर वो खुद एक्शन लेता है जहां हम देखते हैं श्यांगी और नन रोड क्रोस कर रहे थे और लिंसन उन्हें हीट करने के इरादे में था पर नन श्यांगी को दुसरे तरब धकील देता है और नेक्शन हम नन को हस्पिटल में देखते हैं हलांकि उसे भी ज़्यादा चोट नहीं लगा था पर श्यांगी काफे ज़्यादा परिशान होती है इसके बाद नन की रिकावरी के बाद सब सेलिबरेशन करते हैं जहां चैन भी श्यांगी को साधी के लिए प्रपोज करता है अगले सिन उन दोना का साधी भी हो जाता है ग्रेंपा और सभी उन्हें कॉंग्रेश्चुलेट करते हैं और उनका नाइट इस्पैसल हो इसलिए सब उन्हें अक्यला छोड़ देते हैं जहां वे अपने स्वेट सा नाइट इस्पैंड करते हैं पर सुब आदाजी कॉल करके बताते हैं कि नन मिसिंग है इसके बाद चैन पुलीस में मिसिंग रिपोर्ट करता है बट नन फिर भी कहीं नहीं मिलता है इसलिए वे मान लेते हैं कि साइट नन वापस जहां सा आया था वहां चला गया सिंसेट वोकर एक साल बात का दिखाया जाता है जहां शिंगी एक बेटे को जम देती है शिंगी चैन से पुछती है कि इसके नेक पर तील है जहां चैन कहता है हाँ हमारा नन वापस आ गया अगले सिंगे में दिखाया जाता है जब नन बड़ा हो गया था जहां वो शिंगे को बताता है कि आज मैं पापा के फ्रेंड के साथ एक गेम खेल रहा था उन्होंने मुझे ये नेकलेस दिया तब चैन बताता है मेरा एक साइंटिस्ट फ्रेंड है वो नन के साथ टाइम मेशिन पर एक्सपरिमेंट कर रहा था और उसी ने ये नेकलेस दिया है फिर नन अपने पापा के साथ हाइडन सिक गेम खेलता है और ये वही सिन होता है जो सिजन टू के स्टार्टिंग में हमें दिखाया गया था यहां उस नेकलेस के गलो होने के साथ नन गायब हो जाता है तब शियांगी आकर पुछती है कि नन पास्ट न चला गया वो वापस कब आएगा चैन कहता है डूंट वरी हमें सब पता है सब ठीक हो जाएगा तब ही नन वेडिंग ग्रेस में अचानक से तपक जाता है और पुछता है ममी पापा मैं आपके साथी में आया हूँ जहां वे कहते हैं हम लोग अल्रेडि मेरेड हैं और यह टूटालजन टॉट्वटीन आइग तुम वापस आ गये हो यही इस ड्रामा का इंडिंग होता है मिलेंगे नेक्स ड्रामा में तब तक के लिए टेक कियर और बाबाई